आजकल होलीवुड की तरज़ पर इंडिया में भी मूविज के सिनमाटिक यूनिवर्स बनने लगे हैं जैसे लोकेश के अंगर आजकल लोकी सिनमाटिक यूनिवर्स यह शराज फिलम का स्पाई यूनिवर्स और प्रसाथ नील का के जी अफ यूनिवर्स इन सब इने बेतरीन मूविज दी हैं और बॉक्स और इस पर बेतरीन कलेक्शन किया तो इनी की देखा देखे एक और यूनिवर्स बन रहा है जिसका नामे दिनेश वीजन का हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स जिसमें में हॉरर कॉमेडी मूविज देखने को मिलेगी तो चलिए इस वीडियो में जिनेश वीजन के हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स की रिलीज हो चुकी और अपकमिंग मूविज के बारे में आपको बताऊंगा इस उनिवर्स की फर्स्ट मूवि थी स्त्री जिसमें में राजकुमार राव शर्दा कपूर अपार शक्ति खुराना दिखाई दिये थे और यहां उर्बन स्टोरी नालेबा पर अधारी थी जिसे 14 क्रोड के बजट में बनाया गया था और इस मूवि ने 180 क्रोड का किया था और क्लेक्शन के हिसाब से यह एक ब्लोकबस्टर फिलम रही थी और उसके बाद इस उनिवर्स में रिलीज होई थी सेकंड मूवी रूही जो 2021 में रिलीज होई थी जिसमें हमें राजकुमार राव वरुन शर्म और जानवी को पूर दिखाई दिये थे मूवी को 20 करोड के बिजट में बनाया गया था वर्ल्ड वाइड मूवी का कलेक्शन 30 करोड रहा था इससाब से यह मूवी एक एवरेज फ्लॉप या एवरेज इट फिलम साबित हुई थी इनिवर्स की थार्ड मूवी रिलीज होई है जिसका नाम है बेडिया जिसे रिलीज होई दिनों में हिट हो जाएगी अब बात करें दिनेश विजन के आने वाली मूवी के बारे में तो सबसे पहले आएगी मुंजा जिसमें में विक्की को शलतारा सुतारिया और सरदा कपूरा पेंस त्री वाले रोल से ही दिखाई देंगी और यह मूवी हमें अगले साल 2030 में ब साया जा सकता है और मूवी काफी जड़ा इंट्रस्टिंग होगी और यह मूवी हमें 2023 स्केंड तक दिखाई देगी बॉक्स मुंजा के बाद अगली फिल्म होने वाली है स्त्री टू जिसमें एक बार फिर राजकुमार राओ शरदा कपूर अपार शक्ति खुराना और मूवी को पूर एक बार फिर दिखाई देंगे अलांकि यह मूवी को बनने में अभी काफी ज़्यादा समय और यह है 2024 तक ही दिखाई दे सकती है और उसके बाद इनकी आने वाली मूविज मुंजा 2 वेंपायर 2 और स्त्री 3 हो सकती है तो फ्रेंड्स यह था होर्र कॉमेड उनिवर्स की आने वाली और ली जोचुकी मूविज की लिस्ट आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना मत बूलना बैल आइकन भी दुआलना ताकि आने वाली वीडियो की अरशाद धन्यावाद